सो रिसेंटली बजेट रेंज के अंदर फायर बुल्ट उनकी एक के बाद एक स्मार्टोच एस लांच कर रहा है सो उनकी और एक स्मार्टोच रिसेंटली ही लांच हुई है जूकि ही फायर बुल्ट एकलिप्स लग्स दोस्तो आज किसी वीडियो में हम इसी smartwatch को detail में explore करने वाले है जानिंग इसके specifications, कैस की price है, कैस के best features है और ये smartwatch up को buy करने चाहिए फिर नहीं इसके बारे में भी बात करेंगे सुचली आज की इस वीडियो को start करते हैं बिना किसी देरी के फष्ट फॉल बात करें इस मार्टोज के डिजाइन के तब को बहुत ही बढ़िया डिजाइन लिकने मिलता है Specialist का Red Color का बटन इस मार्टोज को बहुत ही अच्छा लुक प्राउड करता है Build quality भी इस smartwatch की overall बहुत ही अच्छी होने वाली है और इसके साथ IP67 rating भी दिखने मिलती है Display की बात करें तो 1.4th रिंचेस का AMOLED display है जिसकी quality बहुत ही अच्छी होने वाली है और इससाथ Always on display का feature भी दिखने मिलता है Bluetooth calling का feature है और इस smartwatch के नरब कुछ contact save करकी में रख सकते है अगर इसके bat life की बात करें तो 230 image की battery देखने मिलती है जो कि आपको normal use पर 4-5 days के असपास चल जाएगी अगर आप calling feature के साथ यूज़ करें तो किसे 2 दिन के असपास चल जाएगी और इसके साथ voice assistant का feature भी आपको दिखने मिलता है इस रिलेटेड आपको main main track की सी दिखने मिलते है जिसके heart treat monitor है, SP2 है, sleep tracking है और इसाथ कितने कैनलेश आपने burn किये हैं वो भी ये smartwatch शो करती है सो से भी ज़्यादा sports mode से जो कि overall बहुत एची बात है इस smartwatch के आपको कुछ reminders भी देखने मिलते है smart features जिसकी smart notification, camera shutter button, weather information, music control इस टाप की features भी आपको देखने मिलते है utility features जिसकी timer set करना, alarm set करना, stopwatch लगाना इस टाप की features भी है और सारे watch faces है और इस smartwatch को smartphone के साथ connect करने के लिए आपको इस app का use करना पड़ता है इस smartwatch के weight के बात करें तो 70 gram के around इस smartwatch को overall weight होने वाला है और ये smartwatch made in India है अब बात कर लेते हैं इस smartwatch के कुछ best features की जिस वजे से गर आप इस smartwatch को buy करना चाहते हैं तो consider कर सकते है smartwatch का design को बहुत ही अच्छा देखने मिलता है और इसाथ इस टाप के metallic straps भी available है 1.43 इसका AMOLED display है जिसकी quality भी overall बहुत एच्छी होने वाली है अब इस smartwatch की price की बात करें तो 1.999 इसकी price है firebolt की official site के उपर इस price की सबसे overall बहुती बढ़िया smartwatch है अगर आप इस budget में एक AMOLED display वाली smartwatch buy करना चाहते हैं तो इस smartwatch को buy करना consider कर सकते हैं हा लेकिन मेरी suggestion हैगी कि properly reuse देखने के बाद ही buy करना consider कीचे आप इस smartwatch को check out कर सकते हैं पिन comment के अंदर link है तिलना आज की इस video में इतना है मिलता है ऐसी अगली video में